दोस्तो जर्मनी लगजरी कार मैनुफेक्चरर्स, मर्सडीज बेंज ने इंडियन मार्केट में अपनी नई मेड इन इंडिया S-Class को लॉंच कर दिया है। इस सिडैन कार को पूरे में कमपनी के प्लांट में बनाया गया और ये पूरी तरह से इंडिया में बनी हुई है। इस से पहले कमपनी S-Class सिडैन को कमप्लीट बिल्ट यूनिट इंडिया में लेकर आती थी। जिसके कारण इस कार की कीमत बहुत ही ज़्यादा हो जाती थी। दोस्तो जानेंगे इस कार की कीमत और फीचर्स के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आप वर्ल्ड न्यूज में दिल्चस्पी रखते हैं तो दोस्तो हर खबर को बहुत ही डिटेल में जानने के लिए हमारे दूसरे चैनल M.M.News को अभी सब्सक्राइब करें। चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। अब अगर बात करें S-Class की तो दोस्तो कार पर हाई इंपोर्ड ड्यूटी लगने के चलते इसकी कीमत 2,17,000,000 रुपे थी। लेकिन अब भारत में बनने के चलते इस कार की कीमतों में भारी कटोती की गई Mercedes-Benz India ने S-Class की 8,250 से भी ज़्यादा यूनिट्स इंडिया में बेची है। S-Class की CBU यूनिट यानि की Complete Built Unit को कस्टमर्स ने खुब पसंद किया था। यही कारण है कि अब कमपनी ने इस कार के Made in India वर्जन को लॉंच कर दिया है। कमपनी को उमीद है कि नई कार लोगों को और भी ज़्यादा पसंद आएगी। Mercedes-S-Class अपने सेग्मेंट में अल्टरा लग्जरी सिडैन BMW 7 Series और Audi A8 जैसे Competitors के साथ मुकाबला करती है। फीचर्स की बात करें तो Made in India Mercedes-Benz S-Class में 12.8 इंच का Portrait Touchscreen Infotainment System, 12.3 इंच का Digital Instrument Cluster, Ambient Lighting, Automatic Climate Control, Adjustable Front Seat, Bermaster 4D Surround Sound System, Rear Seat Entertainment System जैसे इस वही खास फीजर्स किये गया है। वही अगर इंचन की बात है तो Mercedes-Benz S-Class CKD को पैट्रोल और डीजर दोनों इंचन option के साथ पेश किया गया है। जो कि 9-speed Automatic Gearbox Option के साथ होगी है। Mercedes-Benz S-Class 2021 के खिलाल दो वेरियंट्स में पेश किया जाएगा। जिसमें S-400D और 450 4MATIC वेरियंट्स शामिल होंगे। ये 6-सिलेंडर वाले पैट्रोल और डीजर इंचन के साथ चाहिए। ये इंचन 3-7 एक्षी के लिज़ पावर पर रिज़ करता है। इसका फ्लीट के लिज़ पावर पावर की स्पीड सिरफ 5 सेकंड में पकड़ सकती है। तो दोस्तो कैसी लगी आपको इंडिया मेड S-Class हमें कमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तो हमारे MM News चैनल को फोलो करना ना भूलें। इसी के साथ मैं मिलता हूँ आप से ऐसी ही किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।